हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel CTET and TET Preparation में। और आज के इस वीडियो में मैं UPTET के previous year question को हल करूंगी। पिछले वीडियो में मैं चौदह तक के प्रश्नों को हल की थी, बाल विकास का प्रश्न है और आज हम लोग पंद्रह नंबर से शुरू करेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। और चौदह तक के प्रश्नों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, अगर आप नहीं देखे होइएगा, नहीं हल किए होइएगा तो उसको कर लीजिएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, विकासात्मक कार्य के प्रत्यय के प्रतिपादक थे। पहला है हलिंगवर्थ, दूसरा है हैवीघर्स्ट, तीसरा है जीन पियाजे और चौथा है हॉल। इसका आंसर होगा ऑप्शन दो, हैवीघर्स्ट। विकासात्मक कार्य के प्रत्यय के प्रतिपादक रॉबर्ट हैवीघर्स्ट थे, जिन्होंने सन 1950 में इस प्रत्यय की खोज की थी। ठीक है, नेक्स्ट है सीखने के पलायन, सीखने में पलायन आधारित है। पहला है सकारात्मक पुनर्बलन पर, दूसरा है नकारात्मक पुनर्बलन पर, तीसरा है विलंबित पुनर्बलन पर और चौथा है पुनर्बलन की निष्क्रियता पर। इसका आंसर होगा ऑप्शन दो, नकारात्मक पुनर्बलन पर। सीखने में पलायन यानी अधिगम से दूर भागना, ठीक है, जैसे पढ़ाई में नहीं मन लगना, कोई चीज़ सीखना नहीं चाहना, नकारात्मक पुनर्बलन पर आधारित होता है। पुनर्बलन का सिद्धांत सी एल हल द्वारा दिया गया है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, डैश अधिगम के प्राथमिक नियमों, डैश अधिगम के प्राथमिक नियमों में से एक है। पहला है अभिवृत्ति का नियम, दूसरा है प्रभाव का नियम, तीसरा है समानता का नियम और चौथा है सहचारी अंतरण का नियम। इसका आंसर होगा ऑप्शन दो, प्रभाव का नियम। थॉर्नडाइक ने प्रभाव के नियम के अनुसार जीवन में जिस कार्य को करने पर व्यक्ति पर अच्छा प्रभाव पड़ता है उन्हें वह सीखने का प्रयास करता है तथा जिन कार्यों के करने पर व्यक्ति पर बुरा प्रभाव पड़ता है उन्हें वह छोड़ देता है। जैसे लोग को अनुभव मिलता है कि कोई भी कार्य जो करता है तो उसमें अगर अच्छा कुछ मिल गया तो लोग चाहता है कि उस कार्य को करे, उसको सीखना चाहता है। और जिसमें अनुभव, जैसे किसी बच्चे को, छोटा बच्चा है, लैंप के पास गया, लाइट के पास गया, उस पर हाथ सटा लिया तो फिर उसका हाथ जल जाता है, तो उसको पता चल जाता है कि इसको करने पे मेरा हाथ जल जाएगा या मेरे पे बुरा प्रभाव पड़ेगा, तो उन्हें वह छोड़ देता है। अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसके अन्वेषण में ऊर्ध्व उपागम का उपयोग किया जाता है? पहला है केस अध्ययन, दूसरा है प्रयोगीकरण, तीसरा है सर्वेक्षण, चौथा है अंतर्दर्शन। इसका आंसर होगा ऑप्शन तीन, सर्वेक्षण। सर्वेक्षण विधि में ऊर्ध्व उपागम का उपयोग किया जाता है। इस विधि में सामान्यतः सर्वे के आधार पर शैक्षिक तथा सामाजिक समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, जब व्यक्ति की एक परिस्थिति का अधिगम दूसरी परिस्थिति में उसके सीखने तथा निष्पादन को प्रभावित करता है तो उसे कहते हैं। पहला है चिंतन, दूसरा है स्मृति, तीसरा है अधिगम अंतरण, चौथा है बौद्धिक विकास।
इसका आंसर है ऑप्शन तीन, अधिगम अंतरण। जब एक व्यक्ति द्वारा परिस्थिति का अधिगम दूसरी परिस्थिति में उसके सीखने तथा निष्पादन को प्रभावित करता है तो उस परिस्थिति को अधिगम का अंतरण कहते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन है, जी वालस के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण होता है। पहला है उद्भवन, दूसरा है उद्भाषण, तीसरा है मूल्यांकन, चौथा है उपक्रम। इसका आंसर है ऑप्शन चार, उपक्रम। ग्राहम वाल्स के अनुसार सृजनात्मक चिंतन का प्रथम चरण उपक्रम यानी तैयारी होती है। उन्होंने सृजनात्मक विचारों के लिए चरण बताए जो क्रमशः इस प्रकार है: तैयारी का उपक्रम, उष्मा देना, स्पष्टता तथा सत्यता। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, डैश ने प्रयत्न व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। पहला है पावलोव, दूसरा है हेगार्टी, तीसरा है थॉर्नडाइक, चौथा है रॉस। इसका आंसर है ऑप्शन तीन, थॉर्नडाइक। मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक थे, उन्होंने ही प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। उनके अनुसार किसी भी कार्य को व्यक्ति तभी सीख पाता है जब उस कार्य को सीखने की प्रक्रिया आरंभ करता है। तो उसके सामने बहुत सारी कठिनाइयाँ आती है जिसमें वह गलती करता है और बार बार भूल करता है और सुधार करता है, वही प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत कहलाता है। बाईस नंबर क्वेश्चन है, व्यक्तित्व व्यक्ति के अंदर उस मनोशारीरिक गुणों का गतिशील संगठन है जो पर्यावरण में उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करते हैं। उक्त परिभाषा देने वाले हैं। पहला है एम एल मन, दूसरा है एस फ्रायड, तीसरा है जी डब्ल्यू अल्पोर्ट, चौथा है जे ई डेसिल। इसका आंसर है ऑप्शन तीन, G W Allport. Question number तेईस है, निम्न में से कौन सीखने के गेस्टाल्ट सिद्धांत से संबंधित है? पहला है पावलोव, दूसरा है स्किनर, तीसरा है थॉर्नडाइक, चौथा है कोहलर। इसका आंसर है ऑप्शन चार, कोहलर। सीखने के गेस्टाल्टवादी सिद्धांत से संबंधित मनोवैज्ञानिक वर्दाइमर, कोप्फा और कोहलर है। कोहलर का सूझ द्वारा सीखना, सीखने को सिद्धांत ही गेस्टाल्टवादी सिद्धांत है। कोहलर का सूझ द्वारा जो सीखना है, इस सिद्धांत को हम लोग गेस्टाल्टवादी सिद्धांत कहते हैं। और इनके अनुसार व्यक्ति अपनी संपूर्ण परिस्थिति को अपनी मानसिक स्थिति के भली भांति समझ या सीख लेता है। कोहलर ने इसका प्रयोग एक चिंपैंजी पर किया था। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम संचालन उसकी एवं उसकी रचना से संबंधित नियम की चर्चा करता है, उसे क्या कहते हैं? पहला है अर्थ विज्ञान, दूसरा है व्याकरण, तीसरा है स्वर विज्ञान, चौथा है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा ऑप्शन तीन, स्वर विज्ञान। भाषा का वह घटक जो ध्वनि की गति के अनुक्रम संचालन एवं उसकी रचना से संबंधित नियम की चर्चा करता है, उसे स्वर विज्ञान कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, वुडवर्थ के अनुसार स्मृति का आयाम नहीं है। पहला है धारण, दूसरा है पुनः स्मरण, तीसरा है पहचानना, चौथा है तर्क। इसका आंसर होगा ऑप्शन चार, तर्क करना। वुडवर्थ के अनुसार तर्क करना स्मृति का ही आयाम नहीं है। वुडवर्थ ने कल्पना और स्मृति के अनुभवों का संबंध माना है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है टी ए टी डैश द्वारा बनाया गया था। पहला है रोसार्क, दूसरा है अल्पोर्ट, तीसरा है मेलो और चौथा है मरे। इसका आंसर है ऑप्शन चार, मरे। टी ए टी एक प्रकार की मनोवैज्ञानिक निरीक्षण की विधि है जिसका निर्माण मरे एवं मॉर्गन द्वारा 1935 में किया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना डैश कहलाता है। पहला है संवेग, दूसरा है अभिप्रेरणा, तीसरा है कुंठा और चौथा है आक्रामकता। इसका आंसर है ऑप्शन तीन, कुंठा। जब किसी व्यक्ति के लक्ष्य निर्धारण के में व्यवहार में बाधा उत्पन्न होती है तब वह प्रक्रिया क्या कहलाती है? कुंठा कहलाती है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, आंखों के रंग को और कौन सा कारक प्रभावित करता है? पहला है वातावरण, दूसरा है अनुवांशिकता, तीसरा है हार्मोन और चौथा है समाज। इसका आंसर है ऑप्शन दो, अनुवांशिकता। अनुवांशिकता के कारण ही व्यक्ति में कुछ चीज़ें पीढ़ी दर पीढ़ी चली आती है, जैसे नाटा या लंबा कद हो जाना, मोटापा हो जाना, आंखों का रंग या फिर किसी भी प्रकार का रोग जो अनुवांशिक एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चला जाता है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, आधार आयु निम्न में से किसके मापन से संबंधित है? पहला है रुचि, दूसरा है व्यक्तित्व, तीसरा है बुद्धि और चौथा है अवधान। इसका आंसर है ऑप्शन तीन, बुद्धि। आधार आयु का मापन बुद्धि द्वारा किया जाता है। मनोवैज्ञानिकों का मत है कि बुद्धि जन्मजात शक्ति है और सब मानसिक योग्यताओं का योग एवं अभिन्न अंग है। तीस नंबर क्वेश्चन है, शिक्षक द्वारा कक्षा में डांट पड़ने पर छात्र यदि घर आकर अपनी छोटी बहन पर गुस्सा करता है तो यह किसका उदाहरण है? पहला है विस्थापन, दूसरा है उदात्तीकरण, तीसरा है रूपांतर और चौथा है प्रतिक्रिया निर्माण। इसका आंसर है ऑप्शन एक, विस्थापन। शिक्षक द्वारा डांट पड़ने पर छात्र द्वारा घर आकर अपनी छोटी बहन पर गुस्सा उतारना विस्थापन का उदाहरण है, क्योंकि यहाँ वह अपने गुस्से का इजहार ठीक उसी प्रकार करता है जैसा उस पर स्वयं बीत चुका है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बाल विकास का समाप्त होता है। आगे के वीडियोस में मैं हिंदी के प्रश्नों को हल करूंगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।